Qutub Minar को विष्णु स्तंभ का नाम रखने की मांग कर रहे हैं हिंदू संगठन जो हैं, और साथ ही हनुमान चालीसा भी पढ़ी गई है। इसको लेकर काफ़ी विवाद छिड़ा हुआ है, तो इस पर ही हम आज mohit sharma से बातचीत करेंगे। इनका क्या कहना है, इनका क्या विचार है इस चीज़ पर कि हिंदू संगठन जो है आए दिन कहीं ना कहीं जो है विवाद पैदा ही करते रहते हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी जो है आज वो मुद्दा विहीन पार्टी हो चुकी है। उनके पास कोई मुद्दे नहीं है, सरकार के पास कोई राजनीतिक मुद्दा नहीं है जिसके नाम पर ये लोग राजनीति कर सकें।
हाँ। हम्म।
तो इनके पास एक ही एजेंडा है, हिंदू और मुसलमान का एजेंडा।
हाँ।
ये उस हिंदू और मुसलमान के एजेंडे को अपनाते हैं।
हाँ।
कभी ये Qutub Minar का नाम बदलने की बात करते हैं, कभी ये Taj Mahal का नाम बदलने की बात करते हैं, कभी ये इलाहाबाद का नाम बदल के प्रयागराज करते हैं।
हाँ।
एक बात आप मुझे बताइए कि नाम बदलने से अगर विकास होता तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी जो हैं वो तो कई बार नाम बदल चुके हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
इलाहाबाद का नाम बदल के प्रयागराज भी किया गया, अलीगढ़ का नाम बदल के हरिगढ़ भी किया गया, लेकिन उससे देश को क्या फायदा हुआ ये आप मुझे बताइए।
जी। हाँ। हम्म। हाँ।
अगर Qutub Minar का नाम बदल के विष्णु स्तंभ कर दिया जाए तो देश को क्या फायदा होगा और कैसे देश डेवलप करेगा, इसका मुझे आप जवाब दे दीजिए।
हम्म। हम्म। अच्छा, हिंदू संगठन जो है वो लगातार कहीं कहीं ना कहीं जाकर कुछ ना कुछ मुद्दा उठाते रहते हैं। सरकार की तरफ से कोई कार्यवाही इन पर क्यों नहीं की जाती है?
ये हिंदू जो, सुन लीजिए, ये जो हिंदू संगठन के लोग हैं ये वहां क्यों नहीं पहुंचते जहां पर हिंदू लोग जो हैं वो बेचारे भूखे मर रहे हैं, उनके पास खाने को रोटी नहीं है, लेकिन इनको रात को सोते हुए भी सपने में यही चीज नजर आती है कि अगले दिन कौन सी मस्जिद को, कौन से स्तंभ को उठाया जाए जिसके नीचे मस्जिद या मंदिर बताया जाए।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
ये इनों का काम है।
हाँ।
इनों का काम सिर्फ देश में यही है कि जो एक्चुअल जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं लोगों की, शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार, उससे लोगों के ध्यान को हटाना, दिमाग को हटाना।
हम्म। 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 हम्म।
आज असल में देश की स्थिति ये है कि देश के प्रधानमंत्री जी जो हैं वो लाल बत्ती में, जनता मोमबत्ती में है, लेकिन इस पे चर्चा कहीं नहीं होगी।
हम्म। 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 हम्म।
आज देश की जनता जो है वो बदहाल है, रोटी के कारण परेशान है, वो शिक्षा के कारण उसके बच्चा परेशान है, एजुकेशन है नहीं, हेल्थ है नहीं, बेहतर स्वास्थ्य है नहीं, जनता परेशान है, लेकिन उस पर कोई चर्चा नहीं हो रही है।
हम्म। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
और सबसे बड़ी बात, जो आज भारत देश का रुपया है वो डॉलर के मुकाबले आप देख रहे हैं कितना नीचे गिर चुका है।
हाँ। हम्म। जी।
तो इन सब मुद्दों से ध्यान हटाने के लिए देश की सरकार ये नए नए मुद्दों को लेकर आती है।
हम्म। तो आप ये क्यों कह रहे हैं कि बीजेपी के मुद्दाहीन पार्टी हो गई है, बीजेपी के पास कोई मुद्दा नहीं बचा है? क्योंकि ये तो हिंदू संगठन काम करते हैं ना, इसमें कोई नेता तो शामिल होता नहीं है इनका हर जगह पर।
तो अगर ये इनके तो इनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं?
हाँ।
ये लोग आज हिंदुस्तान की एकता को तोड़ने का काम कर रहे हैं।
हम्म।
ये लोग आज इस देश में जो हिंदू मुस्लिम भाईचारा है उस पर प्रहार करने का काम कर रहे हैं।
हाँ।
इस देश जो जाना जाता है ना, आप इस देश के बारे में शायद ना जानती हो, ठीक है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये देश जाना जाता है हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई एकता के लिए, ये देश जाना जाता है इस देश के संविधान के लिए, इस देश के लोकतंत्र के लिए।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन आज इस देश के जो संविधान की जो धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, इस देश के अंदर जो आए दिन हिंदू और मुस्लिम के नाम के जो विवाद हो रहे हैं, पहले भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इस देश की राजनीति में राम की एंट्री कराई, राम की एंट्री कराने से कई साल तक राम के नाम पर वोट लिया, राम के नाम पे कई जगह सरकार बनाई, लेकिन जब इनको दिखा कि अब राम के नाम पे सरकार नहीं बन रही है तो ये इन्होंने अब राजनीति में एंट्री कराई हनुमान जी की।
हम्म। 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 हाँ। हाँ।
इन्होंने चालीसा वर्सेस अजान कराया, हनुमान जी वर्सेस बहुत सारी चीज़ें इन्होंने चलाई ट्रेन में।
हम्म।
तो इन लोगों का काम यही है।
हम्म। हम्म।
और जो आप बात कर रही हैं एक चीज़, बुलडोजर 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 देश के संविधान से बढ़कर नहीं हो सकती है।
हम्म। जी।
संविधान सर्वोपरि है, इस देश की सर्वोच्च न्यायालय सर्वोपरि है।
हम्म। हम्म।
और बात कर रही हैं आप बुलडोजर की, तो बुलडोजर चलाए इस देश के नौजवान के सपनों पर, बुलडोजर चलाए इस देश की अनेकता, एकता और अखंडता पर, बुलडोजर चलाए आज इस देश के अंदर उस रिक्शा चलाने वाले पिता के सपनों पर जो रिक्शा चलाकर अपने बेटे को इंजीनियर की पढ़ाई कराता है, डॉक्टरी की पढ़ाई कराता है, लेकिन उसके बेटे को रोजगार नहीं मिलता।
हम्म। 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 हाँ। हाँ।
रोजगार चलाए, बुलडोजर चलाए तो उसके सपनों पर चलाए, बाकी सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ा है।
हाँ। अच्छा, अभी आपने राम की बात की कि राम को राजनीति में उतारा गया, हनुमान जी को उतारा गया। अभी बोर्ड लगे, लगे, लगे नजर आए थे उद्धव ठाकरे के कि ये तो नकली हिंदू, नकली भक्त हैं, असली राम भक्त तो अब आएंगे। तो असली और नकली राम भक्त क्या होता है? ये भी राजनीति में घुस गया है अब तो।
असली और नकली राम भक्त वो होते हैं, राम जो है, राम ये सिखाते हैं कि राम मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम कभी किसी को तकलीफ नहीं देना चाहते हैं।
हाँ, हाँ। हम्म। हम्म।
और जो व्यक्ति राम के नाम पर अगर किसी को तकलीफ दे रहा है तो वो कभी राम भक्त नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म।
वो व्यक्ति जो देश में दंगे और फसाद कर रहा है वो कभी राम भक्त नहीं हो सकता।
हाँ।
और जो शांति की बात करेगा, जो देश में लोगों को जोड़ने की बात करेगा, जो भारत देश की तरक्की की बात करेगा, वो असली राम भक्त है।
हाँ। हम्म। हम्म। तो शिवसेना भी ये पोस्टर लगाए लगाए क्यों घूम रही है? वो क्या इसमें राजनीति अपनी रोटियां वो भी तो सेक रहे हैं।
नहीं नहीं, वो आपको मैं एक बात बता दूं, वो राम के नाम पर जो लोग दंगे कर रहे हैं उनको उठाकर जेल में डाल रही है ना।
हाँ। हाँ।
तो राम ने तो यही किया। राम ने क्या किया?
हम्म।
राम ने जब राम के ऊपर लोगों ने सवाल खड़े करे तो राम ने अपनी पत्नी को अग्नि परीक्षा दिलवाई।
हाँ।
राम ने तो सबरी के झूठे बेर खाए, राम को तो नौका पार कराने वाले भी मलाह थे।
हम्म। हम्म।
इन्होंने तो राम को बदनाम किया है।
हम्म।
राम के बारे में तो आप जानती ही नहीं है। राम तो मर्यादा पुरुषोत्तम थे, राम को तो लोग माना करते थे, राम की पूजा करते थे, करते हैं और करते रहेंगे।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
दिवाली राम जी के उपलक्ष्य में ही मनाई जाती है, लेकिन राम और रहीम एक थे, एक हैं और एक ही रहेंगे।
हाँ। हम्म। हम्म।
उनको मानने के तरीके भले ही अलग हो सकते हैं, लेकिन जो इस देश को, इस सृष्टि को चलाने वाला है वो एक ही है, सिर्फ एक ही है।
हम्म। हाँ। हम्म।
ईश्वर, अल्लाह, वाहिगुरु, भगवान, जीसस सब एक हैं, लेकिन उनको मानने के तरीके अलग-अलग हो सकते हैं।
हम्म।
तो मैं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को बताना चाहता हूं कि आप जितना इस देश को तोड़ेंगे उतना हम इस देश को जोड़ेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप जितना तोड़ सकते हैं तोड़िए, और हम इसको जोड़ने का काम करते रहेंगे।
हाँ। हाँ। अच्छा, भारतीय जनता पार्टी आप बार बार नाम ले रहे हैं, आदेश गुप्ता जो दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष हैं भाजपा से, उनकी भी चार सीढ़ियां जो बताई जा रही कि वो अवैध हैं, अवैध हैं।
जी जी।
उसके बाद उस पर तो कार्रवाई अभी तक हुई नहीं है, लेकिन उसके बाद उनका बयान आ रहा है कि जो दिल्ली में कई रोड हैं उनको बदला जाएगा, उनके नाम बदले जाएंगे जो मुगलों के नाम पे रखे गए थे।
तो मैं भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के, जो मैं आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी के, चाहे फिर वो जो आप बोल रही हैं आदेश गुप्ता, ठीक है, तो मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि क्या आप मुख्तार अब्बास नकवी का नाम बदलेंगे, शाहनवाज हुसैन का नाम बदलेंगे, पूजा नकवी का नाम बदलेंगे?
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
आपको तो मुसलमानों से तकलीफ है ना।
मुगलों के नाम बदल रहे हैं वो।
नहीं नहीं, मुगलों के, मुगलों के नाम बदल रहे हैं आप, और वो मुगल भी तो मुसलमानों का ही नाम लिखा हुआ है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेन तो यही है, Qutub Minar तो कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश ने बनाई।
जी। तो मतलब मुगलों से परेशानी कि मुसलमानों से परेशानी?
इन्हें परेशानी उन लोगों से है जो बीजेपी को वोट नहीं देते हैं।
हाँ। हाँ।
बीजेपी अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए हिंदू और मुसलमान कराती है।
हम्म।
तो मैं इनसे कहता हूं कि शाहनवाज हुसैन का भी नाम बदल दो, मुख्तार अब्बास नकवी का भी नाम बदल दो।
हम्म। हम्म। हाँ।
आपकी पार्टी में भी तो बहुत सारे मुसलमान नेता हैं और देश को आप हिंदू मुसलमान का पाठ पढ़ा रहे हैं।
हाँ। तो इतिहासकारों के नाम रखना रखवाना चाहते हैं।
ये इतिहास जो है ना, इतिहास के साथ तो पूरी छेड़मखानी कर रहे हैं ये लोग।
हम्म। हम्म।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का तो जीते जी नाम रख दिया गया, सरदार पटेल का नाम हटा के मोदी जी का नाम रखा गया।
हम्म।
आप ये देखिए ना, तो देश के इतिहास से ये जो लोग जो खिलवाड़ कर रहे हैं, ये देश, पूरा देश इनको देख रहा है।
हम्म। जी। अच्छा, अभी Qutub Minar की जो सियासत खत्म नहीं हुई है, Taj Mahal पर भी आ गई कि 22 कमरे जो हैं उनको खुलवाया जाए क्योंकि उसमें मूर्तियां रखी हुई हैं, तो उनको बाहर निकाला जाएगा।
देखिए उसका, उसका एंगल देखिए कि ये भी हो सकता है कि सोलहवीं सदी में जो है वो Taj Mahal का निर्माण कार्य शुरू हुआ था।
बीच-बीच में कहाँ से ये चीजें आ जाती हैं? हम्म। हाँ।
और जो Taj Mahal के बारे में जितना मैंने इंडियन हिस्ट्री के अंदर पढ़ा है, तो इंडियन हिस्ट्री में यही लिखा है कि Taj Mahal की भूमि राजा जयसिंह से ली गई थी।
जी।
और राजा जयसिंह से जो Taj Mahal की भूमि ली गई थी, तो ऐसा हो सकता है कि राजा जयसिंह एक हिंदू राजा थे, तो वो पूजा पाठ तो किया ही करते थे, निश्चित तौर पे जो हिंदू है वो पूजा पाठ किया ही करेगा।
हम्म। जी। हम्म।
तो ऐसा भी हो सकता है कि Taj Mahal को बनाने के लिए कोई एक दो वर्कर नहीं थे, बहुत सारे लोग लगे हुए थे Taj Mahal के कार्य में।
हम्म। हम्म।
तो ये भी हो सकता है कि उन लोगों ने उन मूर्तियों को उठाकर एक कमरे में, एक कक्ष में बंद कर दिया हो, ये भी हो सकता है।
हम्म।
तो आप इसको हिंदू मुसलमान कराने की कोशिश ना करें।
हाँ। हाँ।
और Taj Mahal जो वो हिंदुस्तान के जो है, भारत के जो सात, विश्व के जो सात अजूबे हैं, उनमें इनको गिना जाता है, Taj Mahal को जो है वो गिना जाता है।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो भारत देश जाना जाता है, पहचाना जाता है Taj Mahal, Qutub Minar के नाम से, लाल किले के नाम से, इस देश की संस्कृति, इस देश की वेशभूषा, इस देश के कल्चर के नाम से, इस देश की डेमोक्रेसी के नाम से, संविधान के नाम से।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
तो उसको तोड़ने का प्रयास ना करें।
तो क्या लग रहा है आपको कि बार-बार जो है मुगलों की चीजों को टारगेट कर रहे हैं, सिर्फ मुसलमानों की नफरती जो है वो दिखाना चाह रहे हैं या वाकई कुछ इतिहास से प्रॉब्लम है इन्हें?
नहीं, इनको सिर्फ एक ही चीज़ से प्रॉब्लम है कि इनको कुर्सी मिलनी चाहिए, बीजेपी प्रधानमंत्री की कुर्सी जीत जाए, ये इनके एजेंडे हैं गुजरात चुनाव के।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ।
लिख लीजिए, गुजरात चुनाव, हिमाचल चुनाव, आने वाले 24 का चुनाव, 24 के चुनाव के लिए Taj Mahal का बड़ा विवाद खड़ा कर रहे हैं कि इसके नाम पे राजनीति करेंगे और दिल्ली के अंदर एमसीडी के चुनाव के लिए Qutub Minar पे राजनीति करेंगे।
जी। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
क्योंकि आप देख ही रहे हैं कि अब भाजपा जगह जगह से
हाँ। तो एमसीडी के चुनाव तो वैसे भी अभी तक रद्द कर दिए गए हैं।
रद्द कर दी, इसीलिए तो रद्द करें, भाजपा डरती है।
हाँ। हाँ। हाँ।
जहां पर आप ये समझ लीजिए हार का डर हो वहां चुनाव रद्द कर देती है।
हम्म।
हार का डर है तभी तो रद्द किए हैं, वरना क्यों करती?
हाँ।
वरना सब जगह के चुनाव हो रहे हैं, दिल्ली के भी हो सकते थे, रद्द क्यों करें?
हाँ। जी।
इस बात का जवाब दे दीजिए।
एकीकरण करना चाह रहे हैं।
एकीकरण कुछ नहीं कर रहे, हार का डर है।
हम्म।
अभी अगर भाजपा के यहाँ पर, भाजपा अगर यहाँ पर जीत रही होती ना तो अभी तक चुनाव हो गए होते यहाँ पर।
हम्म। हम्म। तो भाजपा दिल्ली में क्यों हारेगी, क्या वजह हो सकती है भाजपा की? कई सालों से एमसीडी पर राज कर रही है भाजपा।
यहाँ हिंदू मुस्लिम नहीं चल रहा है ना, यहाँ हिंदू मुस्लिम नहीं चल रहा, तभी तो यहाँ पर Qutub Minar का मुद्दा उठाया कि Qutub Minar के नाम पे हिंदू और मुसलमान को लड़ाया जाएगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
और ये बीजेपी का पुराना एजेंडा है, हिंदू और मुसलमान कराना।
हाँ। हाँ।
जय हिंद, जय भारत।